jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। बिहार बोर्ड मैट्रिक का रिजल्ट हुआ जारी। बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने 10वीं 2022 का रिजल्ट जारी कर दिया है। छात्र जो भी इस परीक्षा के लिए शामिल हुए थे वे बिहार बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट biharboardonline.bihar.gov.in या ऑनलाइन bseb.in पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। राज्य में बोर्ड परीक्षा 17 फरवरी से 24 फरवरी 2022 तक आयोजित की गई थी। इसके अलावा छात्र सीधे biharboardonline.com पर क्लिक कर भी अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। साथ ही दिए गए टिप्स के अनुसार भी 10वीं का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। बता दें, इससे पहले बोर्ड ने आधिकारिक आंसर की 8 मार्च को जारी की थी और उम्मीदवारों को 11 मार्च 2022 तक आपत्तियां दर्ज कराने की अनुमति भी दी गई थी। इस साल 17 लाख छात्रों ने कक्षा 10वीं के लिए अपना पंजीकरण कराया था। Jharkhand में 5 दिनों तक दिखेगा लू का असर। मौसम विभाग ने मार्च महीने की रिपोर्ट जारी की है, जिसमें मौसम में हो रहे लगातार बदलाव का जिक्र किया गया है। रिपोर्ट के अनुसार राजधानी Ranchi में इस बरस 1 से 30 मार्च तक 99% कम बारिश हुई है। वहीं 17 जिले ऐसे हैं जहां इस वर्ष मार्च महीने के दौरान 100% तक बारिश नहीं हुई है। बता दें, उत्तर पश्चिम की सूखी गर्म हवा का बहाव Jharkhand की ओर होने से तापमान में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में लू बढ़ने से इसका असर अगले 4 से 5 दिनों तक Jharkhand में भी असर देखने को मिलेगा। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति के लिए आज से फॉर्म भर सकेंगे छात्र। Jharkhand में मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा के आवेदन जमा करने की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। इच्छुक विद्यार्थी 30 अप्रैल तक जैक की वेबसाइट से फॉर्म जमा कर सकते हैं। आवेदन ऑनलाइन जमा लिए जाएंगे, जिसके बाद जिला शिक्षा पदाधिकारी की ओर से 7 अप्रैल से 3 मई तक प्राप्त आवेदन को ऑनलाइन सत्यापित किया जाएगा। प्रवेश पत्र वितरण एवं परीक्षा की तिथि जैक की ओर से बाद में घोषित की जाएगी। बता दें, कक्षा 8 में सरकारी विद्यालयों में पढ़ने वाले वैसे विद्यार्थी जिन्हें 7वीं की परीक्षा में 55% अंक आए हो, वे परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों को अंक में 5% की छूट दी गई है। वहीं चयनित विद्यार्थियों को कक्षा 9वीं से 12वीं तक के लिए प्रत्येक वर्ष 12,000 रुपये छात्रवृत्ति दी जाएगी। Jharkhand कांग्रेस की मजबूती के लिए दिल्ली में मंथन। Jharkhand में कांग्रेस अपनी खोई जमीन हासिल करने की कवायद में जुट गई है। पार्टी की कोशिश है कि समर्पित नेताओं को उचित स्थान मिले, राज्य में संगठन को मजबूत किया जा सके। Jharkhand प्रभारी के तौर पर कामकाज संभालने के बाद अविनाश पांडे इस कोशिश में लगे हुए हैं। बता दें, पार्टी छोड़ चुके प्रदीप बलमुचू, सुखदेव भगत जैसे कई नेता कांग्रेस में वापसी कर चुके हैं। अब पार्टी ऐसे नेताओं को उचित जगह देना चाहती है। महंगाई के खिलाफ थाली व घंटी बजाकर महंगाई का विरोध। महंगाई के खिलाफ कांग्रेस का महंगाई मुक्त भारत अभियान आज से शुरू होगा। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से गुरुवार 31 मार्च को थाली व घंटी बजाकर महंगाई मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की जाएगी। बता दें, पार्टी की ओर से 7 अप्रैल तक 3 चरणों में चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। महंगाई के बहाने कांग्रेस ने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर निशाना साधा है। कांग्रेस ने महंगाई के खिलाफ अभियान छेड़ दिया है। इसके तहत चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। आज पहले दिन 31 मार्च को कांग्रेस के कार्यकर्ता ढोल, घंटियां एवं अन्य उपकरण बजाकर केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार का ध्यान गैस, पेट्रोल, डीजल के दामों में हुई अप्रत्याशित वृद्धि की ओर आकर्षित कराएंगे। Ranchi में 4 लेन सड़कें के लिए सीएम ने दी मंजूरी। Ranchi के नेवरी से लेकर बूटी मोड़, कोकर चौक, कंटाटोली चौक, दुर्गा सोरेन चौक स्थित आरओबी तक की सड़क 4 लेन होगी। इसकी कुल लंबाई 15.21 किलोमीटर है। इस कार्य के लिए 129,16,71,500 रुपये की मंजूरी दी गई है। बुधवार को मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में कुल 72 प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। MS Dhoni फिर बने Jharkhand के सबसे बड़े करदाता। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने इस वर्ष एडवांस टैक्स के रूप में 38 करोड़ रुपए का भुगतान किया है। एडवांस टैक्स के रूप में जमा की गई रकम के आलोक में इस वित्तीय वर्ष के दौरान उनकी कर योग्य आमदनी 130 करोड़ रुपए से कुछ अधिक होने का अनुमान है। बता दें, कोविड-19 के वित्तीय कुप्रभावों के बावजूद उनकी आमदनी बढ़ी है। वह इस साल भी Jharkhand के सबसे बड़े व्यक्तिगत करदाता बन गए हैं। क्रिकेट जगत में आने के बाद से वह लगातार Jharkhand के व्यक्तिगत सबसे बड़े करदाता रहे। बता दें, 2 वित्तीय वर्षों में जमा किए गए एडवांस टैक्स के आलोक में कोविड-19 के वित्तीय कुप्रभावों के बाद भी पूर्व कप्तान की आमदनी में वृद्धि हुई। वित्तीय वर्ष 2020-21 में पूर्व कप्तान की आमदनी कम होने का मुख्य कारण कोविड-19 के दौरान सरकार द्वारा खेल पर प्रतिबंध लगाया जाना बताया जाता है। Jharkhand corona update. Jharkhand की 3.5 करोड़ आबादी ने आज 31 मार्च को कोरोना महामारी से जूझते हुए 2 साल का सफर पूरा कर लिया है। बता दें, 2 साल में राज्य के 4,35,143 लोग इस महामारी की चपेट में आए, लेकिन सुखद बात यह रही कि 4,29,771 लोगों ने कोरोना महामारी को हराकर जिंदगी की जंग जीत ली है।
राज्य में सबसे ज़्यादा Ranchi जिले के 1,12,105 और पूर्वी सिंहभूम के 68,636 लोगों ने कोरोना को हराया। हालांकि दुखद यह रहा कि कोरोना से जूझते हुए राज्य के 5315 लोगों को हमने खोया भी। सबसे ज़्यादा Ranchi जिले के 1606 और पूर्वी सिंहभूम के 1118 अपनों को हमने खो दिया है। Ranchi में बुधवार को कोई नया कोरोना मरीज नहीं मिला है। बता दें, राज्य में कोरोना का पहला केस 31 मार्च को ही 2020 को Ranchi के हिंद पीढ़ी में मिला था, जहां मलेशिया से आई युवती कोरोना संक्रमित पाई गई थी। धनबाद में डायन का आरोप लगा महिला समेत परिवार का सामाजिक बहिष्कार। धनबाद थाना क्षेत्र के बैजना माझी टोला में एक महिला पर डायन का आरोप लगा सब परिवार उसका सामाजिक बहिष्कार किया गया है। बता दें, पीड़ित परिवार ने इंसाफ के लिए थाना और पुलिस अधिकारियों से गुहार लगाई है। गांव छोड़ने के फरमान के बाद परिवार ने 26 मार्च से रामकनाली में शरण ले रखी है। आरोप है कि रिश्तेदारों व गांव वालों ने डायन का आरोप लगा महिला और उसके परिवार को प्रताड़ित किया तथा मारपीट भी की है। अवैध कोयला उत्खनन के दौरान चास धंसने से 2 की मौत। Jharkhand के धनबाद जिले में कोयला के अवैध उत्खनन के दौरान चास धंसने से एक ही परिवार की महिलाओं की मौत हो गई है, जबकि आधा दर्जन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मृतकों में एक युवती व एक महिला शामिल है। ये नानी व पोती बताई जा रही है। बता दें, बाघमारा विधायक ढुलू महतो के आवास से कुछ ही दूर पर यह घटना घटी है। बाबा बैद्यनाथ धाम में श्रद्धालुओं की भीड़ नियंत्रित करने की तैयारी। Jharkhand के देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ धाम में श्रावणी मेले में जलार्पण करने आए भक्तों को बेहतर सुविधा देने के लिए सामान्य कतार व शीघ्र दर्शनम कतार को अलग अलग रास्ते से गर्भगृह तक पहुंचाने का काम शुरू हो गया है। बाबा मंदिर प्रशासक सह डीसी मंजूनाथ भजंत्री के निर्देश पर तेजी से कार्य किया जा रहा है। 2000 कूपन जारी होते ही कूपन वाले रास्ते में जाम तथा अफरा तफरी की संभावना को खत्म करने के लिए व्यवस्था को विकसित किया जा रहा है। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख का भाई बताकर 19,500 रुपये की ठगी। Jharkhand की राजधानी Ranchi के रिम्स में देवघर के एक मरीज से दवा व इलाज के नाम पर 19,500 रुपये ठगने का मामला सामने आया है। ठग ने अपने आप को कृषि मंत्री बादल पत्रलेख का भाई बताते हुए पैसे लेकर फरार हो गया। मरीज शेख हृदय का इलाज करवाने रिम्स के CTVS विभाग में भर्ती हुआ था, जहां बुधवार की शाम को एक व्यक्ति अपने आप को मंत्री का भाई बताते हुए पहुंचा और अपने आप को रिम्स का चेयरमैन बताया, जिसके बाद उस मरीज से कहा कि उन्हें उनके भाई मंत्री बादल ने भेजा है और इलाज में मदद करने को कहा है।
संपर्क क्रांति एक्सप्रेस में लगेगा अतिरिक्त कोच। यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए ट्रेन संख्या 12825 Ranchi Anand Vihar terminal Sampark Kranti express train में अतिरिक्त कोच लगाया जाएगा। अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए गुरुवार को द्वितीय श्रेणी स्लीपर क्लास का एक अतिरिक्त कोच ट्रेन में लगाया जाएगा। अतिरिक्त कोच लगने से यात्रियों को अतिरिक्त भीड़ से राहत मिलेगी। Jharkhand में ग्रामीण विकास के लिए केंद्र ने दिए 12,000 करोड़। Jharkhand में ग्रामीण विकास के लिए केंद्र सरकार ने 12,000 करोड़ रुपए की राशि दिया है। इस राशि का उपयोग Jharkhand के ग्रामीण विकास के लिए चल रहे योजनाओं में किया जाएगा। आपको बता दें कि लोकसभा के आंतरिक प्रश्नकाल में Ranchi सांसद संजय सेठ ने दिशा समिति के लक्ष्य से संबंधित सवाल किए थे और इसकी स्थापना के उद्देश्य पर जानकारी मांगी थी। इसके साथ ही सांसद ने यह भी जानना चाहा था कि गत 3 वर्ष में Jharkhand में दिशा समिति की कितनी बैठक में हुई। सांसद ने ग्रामीण क्षेत्र के विकास के लिए मंत्रालय के द्वारा चलाई जा रही योजनाओं की जानकारी भी मांगी थी। इसी के जवाब के आलोक में केंद्रीय ग्रामीण विकास राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति ने यह लक्ष्य और उद्देश्य बताया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.